चरों के अज्यात गुणांग का मान पता करना आपने अब तक विभिन परिस्तितियों से निर्मित समीकरन निकाय को हल करके उनके चरों के मान प्राप्त करने के तरीकों को देखा जिसमें चरों के गुणांग हमें ग्यात होते थे पर यदि समिकरन निकाई के किसी एक चर का गुणांक अग्यात हो अर्थात समिकरन निकाई निमनलिखित रूप में हो 2x धन 3y रिंड 5 बराबर 0 kx रिंड 6y रिंड 8 बराबर 0 तब भी हम समिकरन निकाई को हल करके उनके चरों x, y और k का मान ग्यात कर सकते हैं उधारण 21 के के किस मान के लिए दिये गए समिकरन निकाई का अद्विती हल होगा x रिं के वाई बराबर 2 3x धन 2y बराबर रिंड 5 हल दिया गया समिकरन निकाई x रिं के वाई रिंड 2 बराबर 0 और दूसरा समिकरन है 3x धन 2y धन 5 बराबर 0 यहां हम x रिं के वाई रिंड 2 बराबर 0 को a1 x धन b1 y धन c1 बराबर 0 से तुलना करने पर a1 का हमें यहां पर एक सा गुणांक कुछ नहीं मतलब एक बी टू का मान वाई का गुणांक है रिंड के तो b2 बराबर धन c2 बराबर 0 से करेंगे तो हमें a2 का मान मिलेगा 3 b2 का मान 2 और c2 का मान 5 समिकरण समिकरण निकाय का एक अद्विती हल है समिकरण निकाय का एक अद्विती हल है अता दिया गया है हमारे पास कि समिकरण निकाय का एक अद्विती हल है अता हम यह जानते हैं कि a1 बटा a2 बराबर नहीं है b1 बटा b2 के और इसका मान बराबर होता है c1 बटा c2 के या a1 बटा a2 में हम लिखेंगे इसका मान रखेंगे a1 और a2 का तो हमें प्राप्त होंगा 1 बटा 3 बराबर नहीं है b1 का मान रिण के और b2 का मान दो तो यह हो जाएंगा रिण के बटा 2 या 2 का तिर्याग गुणा करेंगे और रिण का रिण 1 बटा 2 का पक्षांतर करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा 2 बटा रिण 3 बराबर नहीं है के के या के का मान बराबर नहीं है रिण 2 बटा 3 से हमने यहाँ पे अंश और हर में रिण 1 का गुणा किया तो हमें प्राप्त हुआ रिण 2 बटा 3 इस तरह से के का मान बराबर नहीं है रिण 2 बटा 3 से तो के के मान अतिरिक्त आतिरिक्त आन्य सभी आन्य सभी वास्त विख मानों के मानों के लिए समीकरण निकाय का अदिती हल होगा तो के का मान बराबर नहीं है रिण दो बटा तीन से तो के के रिण दो बटा तीन के मान अतिरिक्त और सभी वास्तिक मानों के लिए समीकरण निकाय का अदिती हल होगा या इस उधारण का हल है अदिती हुआ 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 है